तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, सीरीज़ गिवन है, एन पे पावर एक्स एन है और नीचे डिवीजन में एन प्लस टू दिया गया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यू एन प्लस वन और यू एन बनाएंगे। तो यू एन ऑलरेडी है, यू एन प्लस वन बनाते हैं यहाँ पर। तो हमारे पास क्या होगा, एन प्लस वन हो जाएगा और एक्स पे भी जो एन प्लस वन हो जाएगा, और नीचे क्या है, एन प्लस टू है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा, एन प्लस वन करेंगे तो वो हो जाएगा एन प्लस थ्री, ठीक है। तो ये हो गया एन प्लस थ्री। हमने इसका क्या कर दिया, इसकी सिंप्लीफिकेशन फॉर्म लिख दिया मैंने यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, इसको एब्सोल्यूट में डिवाइड करेंगे एन प्लस वन और यू एन, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये वाला लिखेंगे, तो यहाँ पर हो गया एक्स प्लस वन और एक्स पे पावर एन प्लस वन हो जाएगी। डिवाइड करेंगे एन प्लस थ्री से, और यहाँ पर जब हम लोग यू एन लिखेंगे, यू एन, तो इसको हम लोग उल्टा कर देते हैं, U N N plus two लिख देंगे और एन और एक्स पे पावर एन लगा देंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब अगर हम लोग इधर एक्स और एक्स को देखें तो ये सिर्फ कैंसिल हो सकता है, बाकी कैंसिल नहीं हो सकते। अच्छा, ये जो है इधर एक्स और एन में थोड़ा सा डिफरेंस होगा, तो आप ज़रा देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर एक्स और एक्स पे हो गया, हमारे पास क्या बच गया, सिर्फ एक एक्स बच गया। ये जो बाकी की वैल्यूज़ हैं इनको हम लोग लिमिट में लिख देंगे, क्योंकि हमें एन तो चाहिए नहीं, ठीक है ना। तो एन प्लस वन हो गया और एन प्लस टू हो गया, ये इधर लिख देंगे, और एन प्लस थ्री हो गया और एन हो गया। हम लोग को एन नहीं चाहिए तो हम लोग इसमें लिमिट अप्लाई करेंगे। लिमिट अप्लाई करेंगे तो यहाँ से हमारे पास वन आएगा। ये चीज़ें हम लोग पीछे कर चुके हैं इसलिए मैं डायरेक्ट लिखूंगी। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब हम लोग इंटरवल्स फाइंड करने, तो माइनस वन पे और यहाँ पर वन होगा। तो ज़ाहिर बात है ये तो है ही एक्स के इंटरवल्स, अब हम लोग इसमें और कुछ नहीं कर सकते। तो हमारे पास इंटरवल्स क्या बन जाते हैं, इंटरवल्स बन जाते हैं माइनस वन और वन। अगर हम लोग रेडियस की बात करें तो इसका रेडियस साफ वाज़ेह है कि हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। रेडियस क्या होगा हमारे पास, वन हो जाएगा। रेडियस पर हम ब्रैकेट नहीं डालेंगे तो गलती से डल गए, ठीक है। रेडियस हो गया वन, इंटरवल हो गए ये। और अगर हम लोग बात करें तो वन और माइनस वन पे हम लोग पीछे, अ, वो कर सकते हैं, वो हमने क्या बोलते हैं, सीरीज़ हमने क्या की थी, सीरीज़ निकाली थी और दोनों पे सीरीज़ हमारे पास क्या आती थी, डाइवर्जेंट सीरीज़ आती थी। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसकी सीरीज़ मैं नहीं लिखती, बस ये डाइवर्जेंट सीरीज़ है। अब हम क्या करेंगे, इसके तीन स्टेटमेंट जो हैं वो लिखेंगे। तो स्टेटमेंट क्या होगा, द रेडियस इज़, रेडियस हमारे पास क्या है, वन है। Uh, the interval of convergence is minus one और वन है। The interval of absolute convergence is minus one और वन, ठीक है। और there is no point, uh, no value for which the series converge conditionally. तो ये तीन सीरीज स्टेटमेंट हमने लिख दी, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट आ गया है। इसमें हम लोग के पास क्या है, सीरीज़ माइनस वन पे पावर एन है और एक्स प्लस टू पे पावर एन है और नीचे डिवीजन में भी हमारे पास एन पे पावर गिवन है। तो सबसे पहले हम लोग यू एन निकालेंगे, तो एब्सोल्यूट की बात हो रही है तो इसको हम लोग नहीं लिखेंगे। तो यू एन प्लस वन सबसे पहले बनाते हैं।
एक्स प्लस टू हो जाएगा, पावर पे एन प्लस वन हो जाएगा और नीचे भी हमारे पास क्या हो जाएगा, एन प्लस वन। और यू एन तो हमारे पास ऑलरेडी गिवन है जो कि है x plus two whole power n और नीचे डिवाइड में एन हो जाएगा। तो जब हम लोग इसको एब्सोल्यूट में डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, लेट्स सी, एब्सोल्यूट में लिखेंगे तो चले बस लिख ही देते हैं, मैं डायरेक्ट लिखने का सोच रही थी। चलें ये हो गया एन प्लस वन, इधर एन आ जाएगा, इधर एक्स प्लस टू हो जाएगा, होल पावर एन हो जाएगा। ये एन और ये पावर एन कट जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो एक क्या रह जाएगा हमारे पास, एक्स प्लस टू रह जाएगा। लिमिट में हम लोग को एन तो चाहिए नहीं, तो इस पे क्या करेंगे, लिमिट पुट करेंगे। और जैसे कि हमें पता है जब n divides n plus one पे हम लोग लिमिट पुट करते हैं तो हमारे पास वन आता है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बच जाएगा, एब्सोल्यूट में एक्स प्लस टू बच जाएगा। अब हमें जबकि इंटरवल्स फाइंड करने हैं तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस वन और वन लिख देंगे, यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर माइनस वन होगा और एक्स प्लस टू हो जाएगा और यहाँ पर वन हो जाएगा, ठीक है। ये हो गए। अब हम लोग को क्या करना है, माइनस टू को बोथ साइड मल्टीप्लाई करना है, माइनस टू हो जाएगा, एक्स हो जाएगा प्लस टू माइनस टू और इधर क्या हो जाएगा वन माइनस टू, यहाँ से वन माइनस थ्री आ जाएगा, इधर से एक्स आ जाएगा और इधर से हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। अब हमारे पास इंटरवल्स क्या हो गए, इंटरवल्स हो गए हमारे पास माइनस थ्री और माइनस वन। तो अगर हम लोग इसका रेडियस फाइंड करें तो रेडियस हमारे पास क्या आ जाएगा, रेडियस आ जाएगा हमारे पास वन, ठीक है, इसका रेडियस भी हमारे पास वन आ जाएगा। अब अगर हम लोग इस उसकी बात करें, सीरीज़ की बात करें, तो अगर हम लोग एक्स पे माइनस थ्री पे सीरीज़ ढूंढ रहे हैं तो माइनस थ्री पे हमारे पास एक सीरीज़ बनेगी डाइवर्जेंट सीरीज़, ठीक है। तो इस पे हमारे पास क्या बनेगी, एक डाइवर्जेंट सीरीज़, ठीक है। और अगर हम लोग माइनस वन की बात करें तो माइनस वन पे हमारे पास इधर बनेगी एक कन्वर्जेंट सीरीज़। कन्वर्जेंट सीरीज़ किस चीज़ पे होगी, कंडीशनली कन्वर्जेंट सीरीज़ बनेगी। यहाँ पर कंडीशनली भी लिख देते हैं, कन्वर्जेंट सीरीज़ कंडीशनली, ठीक है। तो ये हो गई हमारे पास सीरीज़ की बातें। अब अगर हम लोग स्टेटमेंट की बात करें तो स्टेटमेंट हम लोग किस तरह लिख सकते हैं, the radius is one, the interval of convergence is minus three and minus one, the interval of absolute convergence is minus three and minus one, there is, uh, there is a value x is equal to minus one, uh, on which series is con-, conditionally convergent, ठीक है। तो ये हमारे पास थर्ड स्टेटमेंट हो गई जिसमें हमारे पास एक वैल्यू है जिस पे कंडीशनली कन्वर्जेंट करती है। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगर हम लोग नाइन्थ क्वेश्चन में बात करें तो यहाँ पर हमारे पास एक स्क्वायर रूट गिवन है और जब भी स्क्वायर रूट आता है तो हमें हमारी सोल्यूशन को ज़्यादा ही मुश्किल लगने लग जाती है, बट यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे, ईजी है, इतना मुश्किल नहीं है। यू एन प्लस वन बनाएंगे, एक्स पे पावर एन प्लस वन हो जाएगी, ठीक है। इधर एन है तो एन प्लस वन हो जाएगा, अंडर रूट जो है हमारे पास स्क्वायर रूट, इसमें एन प्लस वन हो जाएगा और थ्री पे पावर एन प्लस वन हो जाएगी। और यू एन की बात करें तो यू एन हमारे पास सिंपली ऊपर गिवन है, इसको लिख देते हैं।
ये हो गया। अब जब हम लोग इसको यू एन प्लस वन और यू एन को डिवाइड करेंगे एब्सोल्यूट में तो हमारे पास क्या आएगा, let's see. X n plus one लिख देंगे, ये वाला नीचे उतार देंगे, एन प्लस वन थ्री की पावर एन प्लस वन, यहाँ पर क्या आएगा एन और थ्री पे पावर एन, एक्स पे पावर एन आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सिंपली हमारे पास ये कट रहा है और हमारे पास क्या आ रहा है, <clears throat> एक्स आ रहा है, ठीक है। अब जबकि हमें एन तो चाहिए नहीं तो हम लोग एन पे क्या कर देंगे, लिमिट पुट कर देंगे। लिमिट पुट करेंगे एन और एन प्लस वन पे एक लिमिट पुट कर देंगे, दूसरी लिमिट हम लोग ये जो स्क्वायर रूट हमारे पास गिवन है इस पे पुट कर देंगे, होल कर देंगे, थ्री एन हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा एन प्लस वन और थ्री पे पावर एन प्लस वन। तो अगर हम लोग इन दोनों पे लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास वन आएगा और हमारे पास इधर क्या रह जाएगा, एक्स रह जाएगा, ठीक है। इन दोनों पे वन आ जाएगा, लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर माइनस वन और यहाँ पे हमारे पास वन हो जाएगा। तो इंटरवल्स क्या बन गए, इंटरवल सिंपली बन गए हमारे पास माइनस वन और वन, हमारे पास क्या हो गए, इंटरवल हो गए। अगर हम लोग इसके रेडियस की बात करें तो इसका रेडियस हमारे पास क्या आएगा, अच्छा यहाँ पर थ्री, हाँ ये जो थ्री है ना ये भी है हमारे पास, ये वाला थ्री, हाँ ये थ्री हमने नहीं लिखा ना, इधर क्या होगा हमारे पास एक थ्री भी बचेगा। जब हम लोग इन दोनों के, इन दोनों का लिमिट अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, वन बाई थ्री बचेगा, ठीक है ना। तो वन बाई थ्री जब हम लोग एक्स पे डालेंगे तो थ्री यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा और ये प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस थ्री और ये प्लस थ्री, तो ये हमारे पास दो वैल्यूज़ हो गई थ्री थ्री की। तो यहाँ पर लिमिट में हमारे पास क्या बचेगा, अच्छा यहाँ पर ज़रा नज़र नहीं आ रहा, यहाँ पर जब हम लोग इस पर लिमिट अप्लाई करेंगे तो वन बाई थ्री हमारे पास बचेगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो गई, इंटरवल्स माइनस थ्री और थ्री हो गई। अब हम लोग इसका रेडियस फाइंड करते हैं। रेडियस फाइंड करने के लिए भी हमारे पास फार्मूला है और वो फार्मूला अब हम बार बार यूज़ नहीं करेंगे। जब हम वो फार्मूला लगाएंगे तो हमारे पास रेडियस क्या होगा, रेडियस हमारे पास थ्री हो जाएगा। अब हम लोग चेक करेंगे कि हमारे पास माइनस थ्री पे कौन सी सीरीज़ बनती है। अगर माइनस थ्री की बात करें तो हमारे पास एक सीरीज़ बनेगी जो कि होगी एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट सीरीज़। तो यहाँ पर लिख देते हैं एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट सीरीज़। और अगर हम लोग थ्री की बात करें तो थ्री पे हमारे पास क्या आएगी, एक कन्वर्जेंट सीरीज़ होगी जो पी सीरीज़ से कन्वर्ज करेगी, ठीक है ना, कन्वर्जेंट बाय पी सीरीज़, ठीक है। तो ये दो हो गई। अब हमारे पास स्टेटमेंट क्या होगी कि जो रेडियस है वो हमारे पास थ्री है, इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस हमारे पास क्या है माइनस थ्री और थ्री। अब हम लोग इंटरवल ऑफ एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट की बात करें तो वो थ्री और माइनस थ्री होगा और there is no value for which the series converge conditionally, ठीक है। तो ये हमारे पास स्टेटमेंट्स हो गई। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।